तो अब जो है यूरोप की सुरक्षा को लेकर के फिर से एक बार जो है काफ़ी चिंताएँ बढ़ी हैं। और चिंता इसलिए भी है क्योंकि यूरोप में कोई एक देश नहीं है जो कि अपनी सुरक्षा खुद कर सकता है, बल्कि ये आपस के कोऑर्डिनेशन से ही होगा। रूस के साथ बढ़ते टकराव और अमेरिका के बिल्कुल अलग महाद्वीप में होने के कारण यूरोप की सुरक्षा और विशेष रूप से जो airspace violation के केसेस हैं, इन पर जो है फिर से एक बार जो है ध्यान दिया जा रहा है। अभी की स्थिति यह है कि जर्मनी और स्पेन में ऐसे कमांड सेंटर्स हैं जो कि airspace violation पर नज़र रखते हैं। जर्मनी में जो कमांड सेंटर है वो नॉर्दर्न यूरोप की सुरक्षा और विशेष रूप से जो एयर स्पेस है उस पर नज़र रखता है और स्पेन में जो कमांड सेंटर है वो सदर्न यूरोप के लिए असाइंड है। तकरीबन 60 से 70 ऐसे लड़ाकू जहाज़ हैं जिनको, जिनकी तैनाती हमेशा रहती है और किसी भी airspace violation के रिपोर्ट मिलने पर जो है इनको हवा में भेज दिया जाता है, उसको ट्रैक करके या तो वापस उस खदेड़ करके बाहर करे या फिर उसे अगर भटक गया है वो विमान जो वायलेशन कर रहा है तो उसे सुरक्षित रूप से जो है सही रास्ते पर ले जाए। तो अब जो है ये बात भी सामने आ रही है कि तकरीबन 2021 की अगर हम बात करें तो साढ़े तीन सौ से ऊपर जो हैं ऐसे airspace violation की घटना हुई, उसमें से 90 परसेंट जो है वो रशियन मिलिट्री एयरक्राफ्ट थे कि जिनके जिनके कारण जो है जो यूरोप के नेटो फोर्सेस हैं उनको अपने अपने हवाई जहाज़, अपने लड़ाकू जहाज़ जो हैं वो भेजने पड़े हवा में और रूसी प्लेन को जो है वो वापस अपने एयर स्पेस में भेजने की ज़रूरत महसूस हुई। ये कोई माने कोई टकराव नहीं है, ये एक तरह का मतलब एक तरह की जासूसी करने का तरीका होता है और सामने वाला जो है पहचान लेता है आपको और उसके बाद में वो अपने हवाई जहाज़ भेजता है और आपको एस्कॉर्ट कर देता है बाहर। तो ये बहुत साधारण सी घटना है, इसके लिए मिलिट्री प्रोटोकॉल्स हैं और उसी के अनुसार काम होता है। लेकिन जब तनाव बहुत लंबे समय तक रहेगा तो ज़ाहिर सी बात है कि फिर अविश्वास की स्थिति बन जाती है और वो जो है ख़तरनाक है। तो अभी जो है वो रूटीन रिकॉनेसेंस जो है उसको आप देख सकते हैं, लेकिन जैसे जैसे अब यूक्रेन को लेकर के यूरोप और रूस में टकराव बढ़ रहा है तो या या अमेरिका और नेटो और के साथ रूस का टकराव बढ़ रहा है, तो अब जो है ये देखने वाली बात है कि अब जो है मामला गंभीर है, क्योंकि अब एक्चुअल मिलिट्री डिप्लॉयमेंट, अब मिलिट्री मूवमेंट जो है वो यहाँ वहाँ शुरू होगा और दोनों तरफ ये जिज्ञासा होगी कि भाई किस तरफ कहाँ क्या तैनाती हो रही है और इसके लिए फिर airspace violation जो है वो बहुत सामान्य है। तो जब बहुत ज़्यादा ऐसी घटनाएँ होंगी तो जाहिर सी बात है कि जो है दबाव बढ़ेगा जो एयरफोर्स है उस पर, जो एयर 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 फोर्सेस के जो फाइटर जेट्स हैं जो इस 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 काम के लिए तैनात किए गए हैं। और ऐसी स्थिति में टकराव भी हो सकता है। तो ये जो है कहीं ना कहीं एक एक जो आने वाले समय है उसमें किस तरह का स्वरूप लेगा, ये बहुत इंटरेस्टिंग एक डेवलपमेंट होगा। 2021 के आंकड़े में मालूम है 2022 में स्थिति बिल्कुल ही अलग हो सकती है, क्योंकि अगर आ, कोई छोटा मोटा भी सैनिक झड़प हो गया तो आप ये कह सकते हैं कि जो है उसके बाद में नक्शे बदलने शुरू हो जाएँगे। तो यूरोप जो है बहुत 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 दशकों बाद जो है एक बार फिर से कहीं ना कहीं एक सैनिक खेमे के रूप में नज़र आ रहा है और आगे ये किस तरह का स्वरूप लेता है वो देखने वाली बात होगी।